जय हिंद दोस्तों, हमारे पास नोकिया का सेट चार्जिंग से रिलेटेड आया है, जो चार्जिंग की प्रॉब्लम के लिए है ये। इसे देखते हैं पहले मॉडल नंबर, कौन सा मॉडल है नोकिया का। नोकिया TA 1034 है ये। चार्जिंग प्रॉब्लम से जुड़ी मैं आज सारी जितनी भी प्रॉब्लम होती है जिस जगह से, खास करके जो नोकिया तीन मॉडल के हैं, 1034 है, 1010 है, 105 है, ये तीनों मॉडल सेम ही है। इस पर इस तरीके से मैं सोल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा स्टेप बाय स्टेप। और जितनी भी पॉइंट है हर पॉइंट पे मैं मल्टीमीटर से चेक करके बताऊंगा। मल्टीमीटर एक चीज़ आपको ध्यान कर लेना है फ्रेंड कि चार्जिंग से रिलेटेड अगर कोई भी सेट आ रहा है तो आपको मल्टीमीटर चेक करना और मल्टीमीटर यूज करना आपको बिल्कुल भी स्पष्ट तरीके से आना चाहिए, तो ही चार्जिंग प्रॉब्लम की जितनी भी चार्जिंग से रिलेटेड जानकारियाँ हैं वो भी आपको अच्छे तरीके से आप उसे सोल्व कर पाएंगे। ये सेट को सबसे पहले खोल लेते हैं। वैसे भाई ने इसे कहीं रिपेयर ज़रूर किया है। चार्जिंग जैक तो बता रहे हैं कि हमने नया लगवाया है, फिर भी ये काम नहीं कर रहा है। देख लेते हैं खोल के, बिल्कुल ये सही है। चार्जिंग जैक इसमें नया लगा हुआ है, किसी ने लगाया है चार्जिंग जैक नया, पर ये काम नहीं कर रहा है। मैं स्पष्ट तरीके से मैं स्टेप बाय स्टेप बताने की पूरी कोशिश करूँगा, जिससे आपको भविष्य में कोई भी सेट आसानी से आप रिपेयर कर पाएंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आप मल्टीमीटर ले लीजिए, बिल्कुल मल्टीमीटर आप देख लीजिए। मल्टीमीटर को हमें DC 20 पे सेट करके रखना है और सप्लाई जो हमें चेक करना है चार्जिंग जैक से होकर चार्जिंग IC तक सप्लाई चेक करना है। बिल्कुल ये डायग्राम में आप देख सकते हैं, जो डायग्राम हमने बेहतर तरीके से बनाया है, सेम इसी तरीके से लाइन चार्जिंग जैक से चार्जिंग IC तक आया हुआ है। इसके मैं चार्जर इसमें लगाता हूँ चार्जिंग जैक में। चार्जर के मदद से इसके सप्लाई चेक करेंगे, करंट इसका कहाँ तक पहुँच रहा है, किस डायोड तक, और किस जगह से हमारा चार्जिंग डैमेज है जो आगे बैटरी कनेक्टर तक नहीं पहुँच पा रहा है। आप देख रहे हैं फ्रेंड, ये चार्जर हमने लगा दिया है चार्जिंग जैक में। जो मल्टीमीटर है ये ब्लैक वाला वायर यानी माइनस वाला ग्राउंड पे रख दीजिए और रेड वाला यानी प्लस वाला वायर से हमें चेक करना है। सबसे पहले हमें चार्जिंग जैक में चेक करते हैं। चार्जिंग जैक में सप्लाई पूरा आ रहा है, जो चार्जर हमारा करंट बना रहा है वो चार्जर हमारा पूरा चार्जिंग जैक तक करंट फुल आ रहा है। अब इसके आगे का सप्लाई हमें चेक करना है।
कहाँ किस जगह से डैमेज है। बिल्कुल ध्यान से आप देखिए फ्रेंड, चार्जिंग जैक से होके जो सप्लाई आ रहा है हमें इस डायबोर्ड में आ रहा है, जो अभी मैं डायग्राम में भी दिखाया हूँ उस तरीके से आप बिल्कुल देख सकते हैं। यहाँ पे भी सप्लाई, इस डायबोर्ड में भी सप्लाई आ रहा है, ये डायबोर्ड में सप्लाई आ रहा है। चार्जर हमारा जितना सप्लाई बना रहा है बिल्कुल पूरा करंट यहाँ पे आ रहा है इस डायबोर्ड तक। आगे हमें चेक करना है, यहाँ जाइए इस जगह, वहाँ से उठा के यहाँ पे ये सप्लाई आ रहा है, जहाँ पे करंट आ रहा है। दूसरा आपको चेक करना है इस जगह पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे भी सप्लाई आ रहा है। अब यहाँ पे आप ये देख रहे हैं चार्जिंग आईसी लगा हुआ है। चार्जिंग आईसी तक हमने सप्लाई चेक कर लिया है। ये सप्लाई वो साइड में आ रहा है, ये साइड में जो चार्जिंग आईसी है वो सप्लाई चार्जिंग आईसी सप्लाई पूरा नहीं निकाल रहा है। यहाँ पे सप्लाई देख सकते हैं 5.33 है, यहाँ पे हमें होना चाहिए 7 पॉइंट से ऊपर होना चाहिए। आप फिर से समझ लें फ्रेंड, अगर 5 पॉइंट से नीचे आ रहा है तो चार्जिंग नहीं होगा सेट हमारा, या चार्जिंग चलेगा तो स्लो चलेगा, स्लो चलेगा, सिर्फ स्क्रीन पे शो करेगा कि चार्जिंग चल रहा है पर बैटरी के अंदर चढ़ेगा नहीं। अगर 7 पॉइंट से नीचे सप्लाई है, मल्टीमीटर हमारा बता रहा है 7 पॉइंट से नीचे, तो चार्जिंग चलेगा पर बैटरी के अंदर चढ़ेगा नहीं। बिल्कुल यही प्रॉब्लम इस सेट के अंदर है। चार्जिंग आईसी 5 पॉइंट सप्लाई निकाल रहा है पर जो बैटरी कनेक्टर तक है यहाँ पे सप्लाई बिल्कुल भी नहीं पहुँच रहा है। इस कंडीशन में हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो आप डायबोर्ड देख रहे हैं फ्रेंड, हमने अभी निकाला है एक डायबोर्ड। ये डायबोर्ड आप ले लीजिए, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे आपको मिल जाएगा, या अगर आपको नहीं मिल रहा है तो जो चार्जर ख़राब चार्जर है वो ख़राब चार्जर ले लीजिए या अच्छा चार्जर ले लीजिए। उसके अंदर हर चार्जर में ये दो डायबोर्ड लगे होते हैं, बिल्कुल सेम इसी तरीके से आप ये देख रहे हैं। ये एक डायबोर्ड ये लगा है, दूसरा डायबोर्ड यहाँ पे लगा है। ये दो डायबोर्ड इसके अंदर लगे हुए हैं। आप कोई भी चार्जर खोल के आप देख लीजिए, दो डायबोर्ड इस तरीके से आपको मिल जाएंगे।
बिल्कुल आप ध्यान से देखिए इस डायबोर्ड को किस तरीके से लगाना है, कैसे यूज करना है। मैं आप किसी भी सेट में ये जो सिस्टम मैं यूज करने जा रहा हूँ, आप किसी भी सेट में आप फॉलो कर सकते हैं। हर सेट में ये वर्क करेगा। जितने भी चाइना सेट हैं, हर सेट में हमने चाइना सेट में ख़ास करके ऐसा प्रॉब्लम ज़्यादा आ रहा है चाइना सेट में, जिसमें इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है, सभी मैं हर सेट में इस तरीके से सिस्टम में यूज कर रहा हूँ। किस तरीके से यूज करना है इसे आप स्पष्ट तरीके से इसे देख लीजिए, बहुत आसानी से आप यूज कर पाएंगे। यहाँ पे एक ब्लैक कलर का एक राउंड है इस डायबोर्ड के ऊपर। डायबोर्ड को अगर ध्यान से आप देखेंगे तो ब्लैक कलर का एक पट्टी है। वो जो ब्लैक कलर की पट्टी है वो चार्जिंग जो बैटरी का कनेक्टर है वो प्लस वाले पे जॉइंट होगा, जोड़ा जाएगा। आप देख लीजिए, मैं ये प्लस वाला के पॉइंट पे मैं जोड़ रहा हूँ। अगर इससे आप डायबोर्ड को उल्टा कर दे रहे हैं तो ये काम नहीं करेगा फ्रेंड, इसलिए ध्यान से देखना और ध्यान से करना बहुत ज़रूरी है। मैं तो स्पष्ट तरीके से ही बताने की पूरी कोशिश करूँगा और किया भी हूँ कि किसी भी टॉपिक पे कोई भी प्रॉब्लम आपको ना आए, जिसके कारण से आप हमें कमेंट में ये बोले कि भाई ये काम नहीं कर रहा है। चार्जिंग से जितने रिलेटेड जितनी भी जुड़ी जानकारियाँ हैं, हमें उम्मीद है कि इसके बाद आपको कोई वीडियो नहीं देखना पड़ेगा। इस वीडियो में मैं इस तरीके से स्पष्ट कर दूंगा कि आप कोई भी सेट हो इसी तरीके से आप उसे रिपेयर कर पाएंगे।
हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटे को भी दबा दें। मैं मोबाइल और पोल्ट्री से जुड़ी नई नई जानकारी लेके आता रहता हूं। पहले से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड।
आप ये देख सकते हैं दूसरा सिरा तो हमने बैटरी कनेक्टर जो प्लस वाला पॉइंट है इस पर कर दिया हूँ और पहला वाला सिरा, दूसरा सिरा मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, ये जो डायबोर्ड है, ये डायबोर्ड में मैं इसे दूसरा सिरा कर रहा हूँ। मैं आपको जूम करके मैं दिखा रहा हूँ फ्रेंड, ध्यान से देखिए। इधर का ये जंपर का दूसरा सिरा मैं इस डायबोर्ड में यहाँ पे ज्वाइन कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। अच्छे से आप देख लीजिए।
यहाँ पे देख लीजिए, वो जो डायबोर्ड है रेड और पट्टी वाला, वो प्लस के बैटरी के प्लस वाले पॉइंट पे मैंने किया है। दूसरा जंपर हमने ये साइड में डायबोर्ड के ये साइड में किया है। ये जंपर उठा के हमने इस जगह पे डायबोर्ड में किया हूँ, जो अभी डायग्राम में हमने बताया था। आप इस जगह पे ज्वाइन कर सकते हैं दूसरा वाला ये जंपर जो हमने डायग्राम में बताया था, उसी तरीके से इस जगह पे यहाँ पे भी कर सकते हैं आप, या फिर आप चार्जिंग जैक पे प्लस के पॉइंट पे कर सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पे भी कर सकते हैं आप। यानी कि चार्जिंग जैक से जो सप्लाई चार्जिंग आईसी तक आया हुआ है, इसके बीच में आप कहीं भी ये जंपर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सप्लाई एक ही है, आप इस जगह से जिस जगह आपको अच्छा लगे उस जगह आप कर सकते हैं। पर जो डायबोर्ड पे रेड वाला पट्टी है उससे ध्यान रखना है कि बैटरी के प्लस वाले पॉइंट पे ही करना है और कहीं भी नहीं करना है। अभी चार्जर में लगा के देख रहा हूँ और मल्टीमीटर से मैं चेक करूँगा क्या सप्लाई हमारा जो 7 पॉइंट से ऊपर होना चाहिए वो परफेक्ट तरीके से पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है। अभी चेक कर लेते हैं। बिल्कुल आप फ्रेंड आप देख रहे हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से 7 पॉइंट से ऊपर आ रहा है, 83 तक आ रहा है, 7.83 तक आ रहा है चार्जिंग। इसके मतलब ये है कि हमारा जो सेट है संपूर्ण तरीके से काम करेगा बेहतर तरीके से, अभी कोई प्रॉब्लम ये सेट में नहीं आएगा। आप इसी तरीके से कोई भी सेट अगर आपके पास आ रहा है, हर सेट को आप इसी तरीके से रिपेयर कर पाएंगे, पर मल्टीमीटर से चेक किए बगैर बिल्कुल भी कोई जंपर ना करें। हमारी राय यही है। अगर आप मल्टीमीटर से चेक करके सेट को रिपेयर करते हैं तो भविष्य में कोई भी सेट, जितने भी सेट आपके पास आ रहे हैं, सबके सब सारे सेट आप सक्सेसफुल रिपेयर करके कस्टमर को देंगे। ऐसा कहीं भी नहीं होगा कि आप सेट ना रिपेयर कर पाएँ चार्जिंग से रिलेटेड। और भी चार्जिंग से जुड़ी अगर कोई प्रॉब्लम आपको आ रही है तो आप कमेंट करके हमें बताएं। मैं हर कमेंट का आपके सवालों का जवाब मैं पूरी तरह से देने की पूरी कोशिश करूंगा। हमारे सोशल मीडिया का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप हमारे सोशल मीडिया पे जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी आप कोई भी सवाल कर सकते हैं। मैं हर सवाल का जवाब बिल्कुल मैं स्पष्ट तरीके से देने वाला हूँ फ्रेंड। मैं चार्जर अभी देख लीजिए, चार्जिंग मैं इसमें लगा रहा हूँ, बट क्या हमारे स्क्रीन पर चार्जिंग शो हो रहा है या नहीं मैं दिखाने, बिल्कुल ये बैटरी पूरी तरह से माइनस है, बिल्कुल भी इसके अंदर बैटरी के अंदर चार्जिंग बिल्कुल भी नहीं है। अभी थोड़ी देर के बाद मैं देख रहा हूँ, 2 मिनट रुक जाते हैं फ्रेंड, 2 मिनट रुक जाते हैं, फिर देखते हैं क्या चार्जिंग जो हमारा चल रहा है ये बढ़ता है या आगे या नहीं बढ़ता है। देख लीजिए फ्रेंड, अभी एक भी पॉइंट नहीं था। अभी 1 पॉइंट 2 मिनट के बाद जब मैं देख रहा हूँ तो 1 पॉइंट इसके अंदर बैटरी के अंदर एक्स्ट्रा चार्जिंग आ गया है। इसके मतलब पूरी तरह से सेट हमारा कंप्लीट है। हमारी पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड।